हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जिनमें आपको कल के दिन जो चीज़ें हैं वो देखने को मिल सकती हैं अप्स एंड डाउन्स में। जो स्टॉक्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं उनमें कुछ मेजर और इम्पॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं जिनका इम्पैक्ट इनके शेयर के प्राइस पर भी पड़ेगा और या फिर यहाँ पे किसी ने बहुत बड़े ग्लोबल ब्रोकरेज हाउसेस ने इन स्टॉक्स को कवर करके उस पर अपनी रेटिंग दी है, या फिर यहाँ पर अगर आप देखो किसी के क्वार्टर फोर के नंबर्स भी निकल कर आए हैं। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ें जो हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इन्फोसिस के बारे में। तो इन्फोसिस का अगर आप यहाँ पर सिनेरियो देखते हो तो कुछ ऐसा है कि आज के दिन यहाँ पर इसमें एक परसेंट की तेज़ी देखने को मिली और इसके पीछे का रीज़न मैं अगर आपको बताऊं तो वो ये है कि इनके क्वार्टर फोर के जो नंबर्स हैं वो निकल कर आ चुके हैं। क्वार्टर फोर में अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट भी इम्प्रूव हुआ, साथ के साथ इनका रेवेन्यू इम्प्रूव हुआ, इनकम इम्प्रूव हुई, साथ के साथ एक्सपेंसेस कम हुए। और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें, मेन जो है वो प्रॉफिट है, वो आपको वाई ऑन वाई और क्यू ऑन क्यू पर इम्प्रूव होते हुए नज़र आए। एक चीज़ जो और सबसे बेहतरीन हुई वो ये हुई कि यहाँ पर कंपनी ने डिविडेंड भी दिया। डिविडेंड दिया है यहाँ पर बीस रुपये प्लस आठ रुपये, यानी कि टोटल अट्ठाईस रुपये का डिविडेंड है, जिसमें से जो आठ रुपये का डिविडेंड है वो है स्पेशल डिविडेंड। यानी कि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो एक काफ़ी अच्छा खासा माहौल कल के दिन बन सकता है। अब आज यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो अभी अगर हम यहाँ पर देखें तो देख पा रहे होगे आप न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पे तो जो शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है, जबकि रिजल्ट्स अच्छे हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि लगभग एक परसेंट की गिरावट है, एक परसेंट की यहाँ पे गिरावट, समझो डेढ़ दो परसेंट की गिरावट कल के दिन, लेकिन चीज़ें जो हैं वो तो पॉजिटिव हुई हैं। अब यहाँ पर जब मामला नज़र आ रहा है नेगेटिव, तो अब इसमें थोड़ा सा बन गया है डाइसी सिचुएशन कि कल के दिन क्या हो सकता है। मेरे ख्याल से जब यहाँ पर न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर नेगेटिव माहौल है तो कल के दिन भी हो सकता है आपको नेगेटिव माहौल ही देखने को मिले। अब यहाँ पर बात करते हैं दूसरे स्टॉक एंजल वन के बारे में। एंजल वन में आज दो परसेंट की गिरावट हुई, लगभग सत्ताईस सौ नब्बे रुपये पर शेयर की क्लोजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिली। इकतीस सौ रुपये का इसमें हाई देखने को मिला था। अब इस स्टॉक को क्यों कवर किया है वो मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि एंजल वन के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हैं वो आ चुके हैं।
प्रॉफिट इनका बहुत ही बेहतरीन तरीके से बढ़ा, यानी कि 27 परसेंट से प्रॉफिट बढ़ गया। 27 परसेंट से प्रॉफिट बढ़ने के बाद प्रॉफिट पहुंचा है इनका 340 करोड़। 340 करोड़ आप यहाँ पर देख पा रहे होगे और फिर ट्रेडिंग एक्टिविटी भी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई। जब ओवरऑल प्रॉफिट इंक्रीज हो गया वो भी एक बड़ी परसेंटेज के साथ, तो चीज़ें इसमें पॉजिटिव होनी थी, लेकिन आज के दिन आपको यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट जो है वो देखने को मिली है, लेकिन ओवरऑल फाइनेंशियल्स इस कंपनी के इम्प्रूव होते हुए नजर आए हैं। अगले स्टॉक के बारे में बात करें तो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे सूरत वाला बिजनेस ग्रुप नौ सौ अठहत्तर रुपये के आसपास ये मार्केट में ट्रेड करते हुए नज़र आता है। इस कंपनी में अगर आप यहाँ पर देखते हो तो आपको जो है स्प्लिट देखने को मिलेगा और स्प्लिट आपके सामने ऐसा है कि ओवरऑल आप यहाँ पर सिनेरियो देखोगे वन बाई टेन आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, यानी कि nine seven eight by ten, तो ये लगभग आपको नाइन्टी सेवन रुपीज़ के आसपास मार्केट में ट्रेड करते हुए नजर आएगा। यानी कि अगर आप यहाँ पर देखो तो इसमें आपको स्प्लिट देखने को मिलने वाला है। अगला स्टॉक निकल के आता है I R E D A. I R E D A में दो परसेंट की रैली आज आपको यहाँ पर देखने को मिली। शेयर पहुँच गया 163 पर, 169.70 का इसने हाई बनाया और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आज एक अच्छी खासी तेज़ी शेयर के अंदर देखने को मिली। ओवरऑल अगर आप यहाँ पर न्यूज़ वगैरह देखते हो तो ऐसा तो कोई न्यूज़ निकल के आई नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर इसकी जो क्वार्टर फोर की आपको यहाँ पर डेट जो है वो देखने को मिल गई है। अब डेट वगैरह क्या कुछ है वो मैं आपके सामने यहाँ पर रख देता हूँ। तो ओवरऑल अगर आप यहाँ पर देख पाओगे तो मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि 19 अप्रैल को जो आपको इसके रिजल्ट्स हैं वो देखने को मिलने वाले हैं। 19 अप्रैल को आपको यहाँ पर इसके रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अब इस बारी देखना ये बहुत ज़्यादा दिलचस्प रहेगा कि क्या आपको यहाँ पर डिविडेंड दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। अगला स्टॉक निकल कर आता है yes bank. Yes bank में आज का जो ट्रेडिंग सेशन है वो काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा रहा। इसमें आपको एक टाइम पर तो एक डेढ़ परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिल रही थी। क्लोजिंग एट पार पर आपको यहाँ पर देखने को मिली है। इसको इसलिए कवर किया है क्योंकि यहाँ पर इनका नया शेयर होल्डिंग पैटर्न निकल कर आ चुका है। अब जो न्यू शेयर होल्डिंग पैटर्न है yes bank का वो मैंने आपके सामने रख दिया है, जिसमें अभी जो मेन चीज़ पर अभी जो डिस्कशन चल रहा है वो ये पार्ट है, यानी कि प्रमोटर्स, जो कि अभी आपको ज़ीरो नज़र आ रहा है काफ़ी सालों से। अब यहाँ पर अगर हम बात करें F I Is, F I Is ने अपनी होल्डिंग्स को कम किया है। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे 23.79 से होल्डिंग्स कर दिया है 22.0।
वन। सितंबर में ये 23.39 थी, फिर बढ़ाया और अब कम हो गया है। वहीं डी I Is अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो इन्होंने अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है 4.75 से 4.76। पहले आप देख पा रहे होगे 4.74, फिर 4.75, फिर 4.76। एमएफ की बात करें तो एमएफ ने भी होल्डिंग जो है बढ़ाई है। डेटा मैंने पूरा आपके साथ शेयर किया ही था। 0.14 से 0.19 आपको यहाँ पर एमएफ का डेटा जो है वो देखने को मिल रहा है। अदर्स जिसमें रिटेलर्स वगैरह सब होते हैं तो यहाँ भी जो होल्डिंग्स है वो इंक्रीज हुई है 71.46 से 73.23। ठीक है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम यहाँ पर देखें तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव ही नज़र आ रहा है, जहाँ पे F I I D I S वगैरह हर कोई अपनी होल्डिंग्स को बढ़ाते हुए नज़र आ रहा है। अगला स्टॉक है वरुण बेवरेजेस। ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड स्टॉक है, इसको मॉर्गन स्टैनले ने भी कवर करा है रिसेंटली। और इस पर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो क्या है कि यहाँ से 23% का अपसाइड इन्होंने एक्सपेक्ट किया है कि यहाँ से आपको एक बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है इस शेयर के अंदर, जिसमें अगर आप यहाँ पर इसका टारगेट प्राइस देखते हो तो वो है 1701, यानी कि 1701 के टारगेट प्राइस इस पर्टिकुलर स्टॉक के यहाँ पर दिए गए हैं, वो भी मॉर्गन स्टैनले के तरफ से। तो ये स्टॉक अगर आपको सही लगता है, सारी चीज़ें सही लगती है और मॉर्गन स्टैनले पर अगर आपको भरोसा है तो डेफिनेटली आप इस स्टॉक को भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी इन्फोसिस के क्वार्टरली रिजल्ट्स पर मैंने पूरी डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, वहां पे आप जाके ज़रूर देख लीजिएगा। yes bank पर क्या क्या इनिशिएटिव चल रहे हैं, क्या कुछ चीज़ें हुई हैं, वो भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना दी है, तो वो आप जाके देख लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको और भी कोई स्टॉक्स कवर करवाने हो ऐसी वीडियोज़ में तो प्लीज़ कॉमेंट में ज़रूर उस स्टॉक का नाम मेंशन करिए। मैं कल की वीडियो में जो लास्ट वीडियो रहेगी उसमें उन सारे स्टॉक्स की न्यूज़ जितनी भी होगी वो मैं कवर कर लूँगा, जो लोग आप कमेंट में मेंशन करोगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।